नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस ब्लॉग में। और आज मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इफेक्टिव घरेलू नुस्खे के साथ यहाँ पर आई हूँ। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारे आने वाले नोटिफिकेशन के अपडेट आपको सबसे पहले पहुँचे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। जो ज़ीरो से सिक्स मंथ के जो बेबीज़ होते हैं उनमें संक्रमण का खतरा बना रहता है, तो ऐसे में कुछ आप घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं, इससे बच्चे को काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। जो पहला टिप मेरे हिसाब से जो मैं अपने टाइम पे करते आई हूँ वो है सरसों का तेल, जो कि जब बच्चा सो रहा होता है, जब सोने का टाइम होता है, तब आप ऐसे में एक कटोरी में सरसों ले लीजिए, दो तीन कली लहसुन को उसमें कूच दीजिए अच्छे से और उसके बाद उसको एक मिनट के लिए बॉईल कर दीजिए। जब वो अच्छे से ठंडा हो जाए तेल, तब थोड़ा सा हाथ में लेकर बच्चे के हाथ में, पैर के तलवों में, पीठ में, छाती में अच्छे से उसको मसाज दे दीजिए और उसको अच्छे से कवर कर दीजिए, ढक दीजिए। तो ऐसा करने से क्या है कि बच्चे में गर्माहट रहती है, बच्चे में सर्दी जुकाम से काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है और बच्चा काफ़ी अच्छे से नींद ले लेता है। दूसरी रेमेडी की मैं बात करूँ तो स्टीम, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। भाप से भी बच्चे के जो नाक का जो एरिया होता है बहुत अच्छे से क्लियर होता है। बच्चे को आप भाप दीजिए। और सबसे अच्छा जो है कि अगर आप बाथरूम में जा रहे हैं तो जो गर्म गर्म पानी का जो शॉवर होता है उसको अच्छे से ऑन कर दीजिए और ऐसे में जब उनमें भाप बनने लगेगी तब बच्चे को एक दो मिनट के लिए उस भाप के पास रखिए। ऐसे में क्या है कि उनका जितना भी म्यूकस जम रहा होगा, जितना भी छाती में जो कफ जमा होगा वो चीज़ बाहर निकलेगी और उनका नाक जो होगा क्लियर होगा। अगर तीसरी रेमेडी की मैं बात करूँ वो है नेसोक्लियर, जिसे नेसल ड्रॉप भी कहा जाता है, जो कि बहुत ही ईजिली अवेलेबल है मेडिकल शॉप में और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ज़ीरो से सिक्स मंथ्स के बेबीज़ को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। जिन बेबीज़ के नाक बंद हो रहे हैं या जिन्हें सांस लेने की तकलीफ़ हो रही है, दिक्कतें आ रही हैं, तो ऐसे में एक एक ड्रॉप आप इसका डाल दीजिए बच्चे के नाक में, इससे बच्चे को काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा और बहुत अच्छे से वो नींद ले सकता है। और हाँ, ये जो ड्रॉप है इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और ये जो ड्रॉ ये जो नेसल ड्रॉप है ये एक नमक और पानी का घोल है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा और सेफ़ ऑप्शन है। नेक्स्ट रेमेडी की मैं बात करूं तो जायफल सेम वैसी जैसे आपने सरसों के तेल को आप हाथ पैर पे बेबी के लगाते हैं, तो जायफल को अच्छे से आप घिस लीजिए, उसका पेस्ट बना लीजिए और फिर बेबी के हाथ और पैर में अच्छे से उसको मसाज दे दीजिए। ऐसे में उनको बहुत अच्छा आराम फील होगा। वेल, आप एक और काम भी कर सकते हैं, जब आप सरसों का तेल बनाते हैं उसमें थोड़ा अजवाइन और हींग भी मिला सकते हैं, तो इससे भी गर्माहट होती है, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अब नेक्स्ट रेमेडी की बात करूं तो सिकाई सिकाई बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप बच्चे को लाइक उसका चाहते हैं कि उसका छाती जो एरिया है वो अच्छे से साफ़, उसका जो म्यूकस अच्छे से क्लियर हो, तो आप बच्चे को सिकाई दीजिए। सिकाई का सबसे अच्छा ऑप्शन है कि तवा को थोड़ा गर्म कर लीजिए और फिर कॉटन का कपड़ा लीजिए, आप साफ़ लेना है कॉटन का कपड़ा, और उससे थोड़ा थोड़ा सा लेना, थोड़ा सा अच्छे से उसको दबा दबा के उसका जो गर्माहट है वो उस कॉटन में कपड़े में रखना है। देखना है कि कपड़ा ज़्यादा गर्म ना हो, नॉर्मल हो। और जैसे वो नॉर्मल होगा तो बच्चे की छाती और मतलब पीठ के एरिया में आप उसको अच्छे से सिकाई दीजिए। ऐसे करने से बच्चे का जो है आ, सब चीज़ नाक का द्वार का जो भी चीज़ है वो अच्छे से क्लियर होगा, सांस लेने में उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, उसका म्यूकस भी बहुत जल्दी बाहर निकलेगा। नेक्स्ट रेमेडी की बात करूँ तो ब्रेस्ट फीड, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ब्रेस्ट फीड में माँ के जो दूध में काफ़ी ज़्यादा एंटीबायोटिक बॉडीज़ होती हैं जो कि बच्चे को संक्रमण से लड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायक है। तो जब बच्चे हेल्दी होते हैं तो वो तो तीन से चार घंटे अच्छे से फीड लेते हैं, पर जब बीमार हो जाते हैं तो ऐसे में उनकी जो फीड होती है वो काफ़ी कम हो जाती है। तो आप बच्चों को तीन से चार घंटे ना देके हर दो दो घंटे में उन्हें फीड दीजिए। शॉर्ट शॉर्ट फीड देंगे तो भी बच्चे को काफ़ी ज़्यादा आराम होगा, उनमें डिहाइड्रेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और कहीं ना कहीं उनका पेट भी भरेगा और इस दिक्कत से भी वो टेंशन फ्री रहेंगे और अच्छे से वो खेल सकते हैं, नींद ले सकते हैं, सांस में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये जो छोटी छोटी चीज़ है ये तो इम्पोर्टेंट है ही। और सबसे बड़ी बात, आप बच्चे को कब आप डॉक्टर को दिखाएंगे? जब बच्चे को छः सात दिन से ज़्यादा आराम ही नहीं मिल रहा है, बच्चा रो रहा है, चिड़चिड़ा रहा है और उसका नाक पूरी तरह से बंद हो चुका है, सांस लेने में उसको दिक्कतें आ रही हैं और किसी तरह का कोई वो फीड नहीं ले रहा, तो ऐसे में बिना टाइम वेस्ट किए तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और उससे क्या है कि बच्चे का इलाज तुरंत टाइम पे हो जाएगा और बच्चा कहीं ना कहीं आ, हर संक्रमण से वो बच भी जाएगा। तो ये छोटी छोटी रेमेडी हैं जो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है और ये जितनी रेमेडी मैं आपको बात बता रही हूँ पूरी दादी और नानी के नुस्खे से चलती आ रही है, तो ये बहुत ही ज़्यादा ईजी अवेलेबल है और घर में आदमी इसको कर सकता है। तो पेरेंट्स बेहिचक इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं, मैंने अपने टाइम पे किया है। तो यही छोटी एक दो रेमेडीज़ हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिए। और हाँ, आप अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बस इसी उम्मीद के साथ मैं अब आपसे आगे लेती हूँ और फिर नए वीडियो में नई जानकारी के साथ मिलूंगी। तब तक बने रहिए इस चैनल पे। नमस्कार, आप सभी का नमस्कार।